Summer drinks में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली Lemon juice की रेसिपी आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। जब भी आपके घर में गेस्ट आते हों या फिर आपको कुछ ठंडा पीने का मन करता है तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और साथ में बहुत ही healthy भी है। तो नमस्ते friends, welcome to my Narmada tasty food. तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो नींबू। मैं यहाँ पर चार गिलास Lemon juice बना रही हूँ, इसलिए मैंने दो नींबू का यूज़ किया है। इसके बाद हम ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें हम डाल देंगे सबसे पहले चीनी। तो मैंने यहाँ पर छः चम्मच चीनी ली हुई है, डेढ़ चम्मच के हिसाब से मैंने चीनी ली हुई है। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम भी कर सकते हो। और इसके बाद हम लेंगे नींबू। तो ये देखिए मैंने नींबू को कट कर लिया है और इसके बाद हम इनका जो रस है वो इसमें डाल देंगे। तो इस तरीके से आप जो इनका रस है वो ग्राइंडर जार में डाल दीजिए। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा। तो ये मैंने रोस्टेड जीरा लिया हुआ है। इसके बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं आधा चम्मच के करीब काला नमक। और इसके बाद हमें लेना है पुदीना। तो ये मैंने आधा कप पुदीना लिया है। पुदीने की पत्तियों को मैंने पहले अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। इन्हें हमें अच्छे से धो के साफ़ करके ही फिर इनका यूज़ करना है। ये भी हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसी के साथ मैंने इसमें वन फोर्थ टीस्पून के करीब डाल दिया है नॉर्मल नमक। यदि आप इसमें सफ़ेद नमक यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो फिर आप इसमें थोड़ा सा काला नमक भी बढ़ा सकते हैं। पानी डालकर इसको हमें अच्छे से पीस लेना है। और इसके बाद ये देखिए, इसे हमें इस तरीके से छलनी से छान लेना है। जब हम पुदीने को पीस लेते हैं तो पुदीना थोड़ा सा दरदरा हो जाता है, इसीलिए हमें इसे छानना ज़रूरी होता है। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो ये मैंने तीन गिलास पानी इसमें डाल दिया है। तो पानी एकदम से ठंडा मैंने इसमें यूज किया हुआ है। और एक गिलास पानी मैंने इसे पीसते टाइम डाल दिया था। तो टोटल मैंने इसमें चार गिलास पानी ले लिया है, क्योंकि हमें चार गिलास Lemon juice बनाकर तैयार करना है। और इसके बाद ये देखिए, इस तरह से आप गिलास ले लीजिए और गिलास में डाल देना है आइस क्यूब। तो मैंने ठंडा पानी यूज़ किया है, तो फिर मैंने इसमें दो दो आइस क्यूब्स डाल दिए हैं। आप जितना भी कम या ज़्यादा ठंडा पीना पसंद करते हो उसके अकॉर्डिंग आप इसे रख सकते हो। बस इस तरीके से शरबत को गिलास में भर दीजिए। तो फ्रेंड्स, आपने देखा ही कि इस Lemon juice को बनाना कितना इजी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये लगता है और फटाफट से ये कुछ ही मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। और जब भी आपको कुछ ठंडा पीने का मन है तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा।
और बस इसके बाद आप इस तरह से कटे हुए नींबू से इसको गार्निश कर दीजिए, थोड़ा सा पुदीने की पत्तियां डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।